आपका एक बार फिर से वेलकम करते हैं आज के हमारे इस फ्रेश वीडियो पे। तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा SBI gold direct plan growth के बारे में। इसमें मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि ये जो एसबीआई का गोल्ड डायरेक्ट प्लान ग्रोथ है, इसने पिछले एक साल, तीन साल, पाँच साल या फिर एनुअल रिटर्न क्या दिया है, आज के डेट में इसका एक एनएबी का प्राइस क्या है, ये कितने स्टार रेटिंग mutual fund है, इसमें आप मिनिमम एसआईपी अमाउंट आप क्या लगा सकते हैं और इसका फंड साइज क्या है। साथ ही साथ मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि इसके अंदर कौन-कौन सा स्टॉक लिस्टेड है और अगर आप इस mutual fund में कुछ पैसा जमा किए होते तो पिछले एक साल, तीन साल, पाँच साल के अंदर आपको क्या रिटर्न देखने को मिलता है। और लास्ट में मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि क्या हमें इस mutual fund के अंदर INVESTMENT करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। यदि आपने ऑलरेडी किया है तो क्या हम अपने एसआईपी और लमसम के साथ कंटिन्यू रहें या फिर इससे अपना पैसा निकाल लें, ये भी जानकारी कंप्लीट इस वीडियो के अंदर आपको देखने को मिलेगा। यदि आप अपना INVESTMENT स्टार्ट करना चाहते हैं और आपको समझ में नहीं आ रहा हो कि किस तरीके से हम mutual fund में invest करते हैं, तो अभी आपके स्क्रीन पे मेरा व्हाट्सएप नंबर शो हो रहा होगा। तो INVESTMENT के रिगार्डिंग जो भी कुछ पूछना हो, समझ में नहीं आ रहा, तो आप हमसे डायरेक्ट व्हाट्सएप पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, मैं वहां आपको गाइड करूंगा। तो इसकी हम लोग रिटर्न की बात कर लेते हैं। तो इसने पिछले एक साल में जो रिटर्न दिया है वो दिया है चौदह पॉइंट जीरो दो परसेंट का रिटर्न है। तीन साल के रिटर्न के ऊपर बात करते हैं तो तीन साल में पंद्रह पॉइंट जीरो नौ परसेंट का रिटर्न है। पाँच साल के रिटर्न के ऊपर बात करते हैं तो पाँच साल में सोलह पॉइंट एक दो परसेंट का रिटर्न है। और अगर एनुअल रिटर्न की हम लोग बात करते हैं तो एनुअल रिटर्न है छः पॉइंट तीन आठ परसेंट का। अब हम लोग इसका बेसिक नॉलेज को देखते हैं तो आज के डेट में इसका एक एनएबी का प्राइस है इक्कीस रुपया संतावन पैसा। रेटिंग की बात करते हैं तो ये four star rating mutual fund है। इसमें मिनिमम एसआईपी अमाउंट आप पाँच सौ रुपया लगा सकते हैं और इसका जो फंड साइज है वो है पंद्रह सौ छः करोड़ का। अब बात करते हैं अगर इस mutual fund के अंदर आप पाँच हज़ार रुपया पर मंथ जमा किए होते तो आपका एक साल में पैसा जमा होता साठ हज़ार, आपको मिलता पैंसठ हज़ार दो सौ सड़सठ रुपया। तीन साल में बात करें तो तीन साल में आपका पैसा जमा होता एक लाख अस्सी हज़ार रुपया, आपको मिलता दो लाख बाईस हज़ार दो सौ चौदह रुपया। पाँच साल की बात करते हैं तो पाँच साल में आपका पैसा जमा होता तीन लाख रुपया, आपको मिलता चार लाख सात हज़ार आठ सौ पंचानवे रुपया। अब अगर बात करते हैं इसके अंदर आप एक बार में एक लाख रुपया का लमसम किए होते तो आपका एक साल में आपका एक लाख रुपया एक लाख चौदह हजार बीस रुपया होता। तीन साल में आपका एक लाख रुपया एक लाख बावन हजार चार सौ पैंतालीस रुपया होता और पाँच साल में आपका एक लाख रुपया दो लाख ग्यारह हजार एक सौ तेईस रुपया होता। अगर अभी तक आपने अप स्टॉक में अपना demate account ओपन नहीं किया और ओपन करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने अपना रेफरल लिंक दिया है। यदि आप अपना रेफरल लिंक से अपना demate account ओपन करेंगे तो फिर आपको पाँच सौ से लेकर के एक हज़ार रुपये तक का कैश बोनस देखने को मिलेगा। इसकी होल्डिंग को यदि हम लोग देखें तो इसके अंदर टोटल स्टॉक वन ही है जो कि है SBI gold ETF।
इसकी होल्डिंग एनालिसिस को यदि हम लोग समझे तो डेबिट पे है अंठानवे पॉइंट चार परसेंट और कैश पे है वन पॉइंट छः परसेंट। अब इस इक्विटी को यदि सेक्टर वाइज देखते हैं तो अदर्स में है हंड्रेड परसेंट। इसकी डेबिट सेक्टर एलोकेशन को देखते हैं तो अदर्स में है हंड्रेड परसेंट। इसकी एडवांस रेशियो की बात करते हैं तो अभी इसका प्राइस टू अर्निंग रेशियो और पीबी रेशियो का डाटा अवेलेबल नहीं है। यदि आप इसके अंदर INVESTMENT करना चाहते हैं तो मिनिमम लमसम आपको पाँच हज़ार रुपये का करना पड़ेगा और एसआईपी करना चाहते हैं तो मिनिमम एसआईपी आपको पाँच सौ रुपये का करना होगा। इसके रिटर्न एंड रैंकिंग की बात करते हैं और यहीं पे आपको समझ में आएगा कि क्या हमें इस mutual fund के अंदर invest करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। यहाँ पे ये mutual fund का जो फंड रिटर्न है, यानी कि sbi gold fund का जो फंड रिटर्न है, एक साल में चौदह का है, तीन साल में पंद्रह पॉइंट एक का है, पाँच साल में सोलह पॉइंट एक का, एनुअल छः पॉइंट चार का है। वहीं पे इस कैटेगरी का जो एवरेज रिटर्न रहता है, एक साल में दस पॉइंट आठ रहता है, तीन साल में तेरह पॉइंट आठ है, पाँच साल में पंद्रह का, एनुअल डाटा अवेलेबल नहीं है। तो यहाँ से एक चीज़ क्लियर हो रहा है, यदि आप gold mutual fund के अंदर INVESTMENT करना चाहते हैं तो बिल्कुल आपके लिए यहाँ पे सही साबित हो सकता है, क्योंकि ये अपना कैटेगरी एवरेज से भी ज़्यादा रिटर्न निकाल करके दे रहा है। चाहे बात करें एक साल का, चाहे बात करें हम लोग तीन साल का, चाहे बात करें हम लोग पाँच साल का, हर टाइम ये अपना कैटेगरी एवरेज से भी ज़्यादा रिटर्न निकाल करके आपको दे रहा है। तो आप इसके अंदर INVESTMENT कर सकते हैं। इसके आसपास यदि सिमिलर फंड्स देखें तो इसके आसपास सिमिलर फंड्स है ICICI Prudential Bharat 22 FOF direct growth, ICICI Prudential India equity FOF direct growth, Franklin India dynamic assist allocation funds of funds direct growth, ICICI Prudential assist allocator fund direct growth, ICICI Prudential income optimiser fund direct growth. अब इसकी एक्सपेंस रेशियो की बात करते हैं तो इसका एक्सपेंस रेशियो 0.10 का। एग्जिट लोड की बात कर लेते हैं, यदि आप invest किया हुआ पैसा 15 दिनों के अंदर निकालते हैं तो आपको एक परसेंट का एग्जिट लोड देना होगा। और स्टाम्प ड्यूटी की बात करते हैं, स्टाम्प ड्यूटी है zero point zero zero five percent. अब इसके fund house and investment objects को यदि हम लोग देखिए तो SBI mutual fund total assist में इंडिया पे नंबर एक पे रैंक करता है। ये mutual fund स्टार्ट हुआ है उनतीस जून उन्नीस सौ सतासी को। इसका टोटल असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है नौ लाख उन्नीस हजार आठ सौ बावन करोड़ का। बात करते हैं SBI gold direct plan growth, ये एक अदर mutual fund है जो कि लॉन्च किया गया है sbi mutual fund की तरफ से। ये mutual fund स्टार्ट हुआ है उनतीस जून उन्नीस सौ सतासी को। रवि प्रकाश शर्मा अभी इसका करंट फंड मैनेजर है। इस फंड का करंटली असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है नौ लाख उन्नीस हजार आठ सौ बावन करोड़ का और लेटेस्ट में भी है इक्कीस रुपया संतावन पैसा। बात करते हैं SBI gold direct plan growth, ये एक काफी हाई रिस्क mutual fund है। इसमें मिनिमम एसआईपी अमाउंट पाँच सौ रुपया का सेट किया गया है और मिनिमम लमसम पाँच हज़ार का सेट किया गया है। यदि आप पंद्रह दिन के अंदर आप अपना invest किया हुआ पैसा इससे निकालते हैं तो आपको एक परसेंट का यहाँ पे एग्जिट लोड देना होगा। तो आज इस वीडियो के अंदर मैंने आपके साथ डिस्कस किया sbi gold fund के बारे में। फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट कोई इस तरीके का वीडियो की अच्छी जानकारी को लेकर के।